So hello everyone guys, welcome to YouTube channel. So आज हम old kurti का reuse करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके पास कोई भी अवेलेबल कुर्ती हो जो टाइटली हो जाती है या जो पहनने में नहीं आ पाती है, सो उसका reuse किस टाइप से करेंगे वो हम आपको बताएंगे। सो उसके पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास ये ओल्डेड कुर्ती है, हम इसका reuse करेंगे। ये विद कॉलर में है। सो ये एक्चुअली फिटिंग हो चुकी है, बहुत ज़्यादा टाइटली हो गई है चेस्ट से, तो इसका reuse किस टाइप से करेंगे वो मैं आपको शो अप करती हूँ। सो इस कुर्ती का हम मेज़रमेंट कर लेते हैं एंड इसके हम यूज़ बताते हैं कि वो सो इंच टेप ले लिए मैंने। सो इससे हम हमारी कुर्ती का मेज़र कर लेते हैं एंड उससे हम दो चीज़ें बनाएंगे। सो वो मैं आपको शो करती हूँ कि हम क्या क्या बनाएंगे। सो जो हमारा कट पॉइंट रहता है, जो कि चौक पॉइंट रहता है, वहाँ से नीचे तक का मेज़र में कर लेते हैं। चौक पॉइंट तक हमारी लेंथ आ रही है सेवनटीन इंचेस। सो सेवनटीन इंचेस तक हम मार्क लगा लेते हैं। ये हमारा चौक पॉइंट है, जो हमारा कटिंग कट का पॉइंट रहता है वहाँ तक हम इसको मार्क कर लेते हैं। ये हमारी कुर्ती का चौक पॉइंट है। यहाँ पर हम स्ट्रेट ड्रॉ कर लेते हैं। ये बीच में मार्क लगा रही हूँ मैं, एक बीच में सेंटर में मार्क लगा लिया ये हमारे चौक पॉइंट के। अब हम इसको स्ट्रेट ड्रॉ कर देते हैं दोनों चौक पॉइंट के साइड से। सो ये हम इसको स्ट्रेट ड्रॉ कर लेते हैं। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा ये कॉर्नर पॉइंट है एंड इधर के साइड से इसको बिल्कुल स्ट्रेटली ड्रॉ कर लेते हैं। सो ये यहाँ से यहाँ स्ट्रेटली ड्रॉ कर लेंगे। इसमें यहाँ पर हम इसको स्ट्रेट ड्रॉ कर लेते हैं। ये जो हमारे दोनों चौक पॉइंट है उनको हमने सेंटर में मार्क किया है, इसलिए सो इस टाइप से हमने ड्रॉ कर लिया है। अब इसको हम कट कर लेंगे। इस कुर्ती से हम दो चीज़ें बनाएंगे, सो वो मैं आपको बताती हूँ। सो ये इस टाइप से ये हमारे दोनों दोनों पॉइंट हैं, चौक पॉइंट, और इनको बराबरी से दोनों पीछे का भाग भी और आगे का भाग भी दोनों एक साथ कट करेंगे, इसलिए हमने स्ट्रेट मार्क कर लिया है। अब हम इसको स्ट्रेटली कट कर लेते हैं। सो हम इसको इस टाइप से कट कर लेंगे। ये दोनों कपड़े हमारे बैक पा, पार्ट भी और फ्रंट पार्ट भी दोनों को एक साथ कट कर लेंगे। ये हमारा जो हमने मार्क किया था, जितना भी आपका नीचे के साइड का आ रहा है लेंथ, उसी के अकॉर्डिंग हमने इस टाइप से कट कर लिया है। देख सकते हैं ये मैंने कट कर लिया है। ये हमारे चौक पॉइंट से हमने कट किया है। ये हमारे दोनों पार्ट है, ये हमारा back part and front part, ये दोनों पार्ट है। अब हम इनको बराबरी से मिला लेंगे। सो ये बराबरी से कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए कॉर्नर मिला लेंगे। तो हमारे कपड़े को जो हमारे डबल कपड़े हैं इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। ये हमारे दो कपड़े थे उनको हमने डबल फोल्ड किया तो वो फोर फोल्ड हो गए, फोर लेयर में हो गए। अब हम इस पर मार्किंग करेंगे। ये इस टाइप से हमने पहले कपड़े को चार भाग में कर लिया है। ये हमारे ए बिल्कुल बराबरी से मिला लेंगे। ये जो हमने नीचे से कट किया है हमारा चौक पॉइंट से वो वो पार्ट है हमारा। सो अब हम इसको किस टाइप से मार्क करेंगे वो मैं आपको शो करती हूँ। सो यहाँ पर हम मार्क कर लेंगे।
यहाँ पर हम सबसे पहले गले की मार्किंग करेंगे। गले की मार्किंग मैं कर रही हूँ ढाई इंचेस पर। ढाई इंचेस पर आपको जितनी गोलाई चाहिए आप उतनी गोलाई ले सकते हैं। ये गले की चौड़ाई रहेगी एंड नीचे हमारी गले की डीप होती है कि हमें कितनी डीप चाहिए। सो ये हमारे चारों कपड़े मीन्स हमारा इसमें पूरा एक्यूरेट रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पर शोल्डर ले रही हूँ मैं साढ़े पाँच इंचेस के शोल्डर ले रही हूँ। आर्म होल में ले रही हूँ सिक्स इंचेस के, क्योंकि ये हम थर्टी एट साइज़ के लिए रेडी कर रहे हैं, सो इसमें हम इतना ले रहे हैं। आप चाहे तो इसमें कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितना आपको चाहिए उसी के अकॉर्डिंग। सो ये इस टाइप से यहाँ पर सिक्स एंड हाफ इंचेस पर हम स्ट्रेटली ड्रॉ कर देंगे इसको। आ, ये मैंने स्ट्रेटली ड्रॉ कर दिया है एंड इसमें हम आधा इंच की गोलाई दे देंगे। ये हमने आर्म होल की गोलाई दी है, ये हमने आर्म होल की गोलाई दे दी है। गला रख रही हूँ मैं फाइव इंचेस का। फाइव इंचेस का हम इसमें गला रख रहे हैं, आधा इंचेस में इसमें एक्स्ट्रा रख रही हूँ। ये एक्यूरेट रेडी होने के बाद सिक्स इंचेस का हो जाएगा। सो फाइव इंचेस का हमने फाइव एंड हाफ इंचेस का यहाँ पर मार्किंग कर दिया है। अब हम इसको स्ट्रेटली ड्रॉ करते हुए इसमें भी गोलाई दे देंगे। यहाँ पर मैंने गोलाई दे दी है। ये मैंने दोनों भाग एक साथ लिए हैं। ये हमारा फ्रंट एंड बैक दोनों एक साथ कट कर रही हूँ। सो इसमें यहाँ से हमने इसको कट कर देते हैं नीचे की साइड से। इसमें गोलाई, बिल्कुल गोलाई मैंने आधा इंच की गोलाई दी है इसमें, आप देख सकते हैं बिल्कुल गोल गला रेडी हुआ है। एंड आर्म होल भी इसी के अकॉर्डिंग कट कर देते हैं। सो ये इस टाइप से मैंने कट कर दिया, आप देख सकते हैं। सो ये इस टाइप से मैंने कट कर दिया है। ये आर्म होल भी कट गया हमारे एंड गले की भी कटिंग हो गई है। सो ये दोनों हमने इस टाइप से कट कर दिए हैं। नीचे की साइड आप देख सकते हैं हमारा स्ट्रेटली जुड़ा हुआ है। नीचे की साइड हमारी मशीन लगी हुई है ऑलरेडी एंड ये हमारा चौक पॉइंट है। सो ये इसको भी हम अगर आपको ज़रूरत ना लगे तो उसको कट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा जो स्टिच हुआ हुआ है उसको आप कट कर सकते हैं। ये हमारा बैक पार्ट है, इसमें हमें गला थोड़ा सा और डीप चाहिए। सो जितना आपको गला चाहिए गले की लेंथ उसी के अकॉर्डिंग आप आपका गला बढ़ा सकते हैं। सो ये हमारा फाइव एंड हाफ इंचेस का है। सो मैं यहाँ गला एट इंचेस का ले रही हूँ। सो मैं इसकी गले की थोड़ी सी डीप और बढ़ा दूंगी। ये हमारा बैक पार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर हम गले की डीप थोड़ी सी और बढ़ा रहे हैं। ये हमारी बैक पार्ट की डीप हो जाएगी गले की। ये हमारी गले की गोलाई मैंने दे दी है बैक साइड से, आप चाहे तो, और ये हमारा बैक पार्ट हो गया है। ये हमारा बैक पार्ट है एंड इसी के अकॉर्डिंग हम हमारा फ्रंट पार्ट भी ले लेते हैं। तो अब हम हमारे बैक पार्ट के ऊपर हमारे फ्रंट पार्ट को रखेंगे एंड पहले हम इसको हम बीच में से कट कर लेते हैं। हमारा जो सेंटर पॉइंट है ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसमें हम इसमें बिल्कुल बीचों बीच से कट कर लेंगे। सो ये इस टाइप से हमने इसको कट कर लिया है। अब हम हमारे बैक पार्ट के ऊपर हमारे दोनों फ्रंट पार्ट को रख के शोल्डर को स्टिच कर लेंगे। सो ये इस टाइप से हम हमारे बैक पार्ट के ऊपर हमारा फ्रंट पार्ट रखेंगे, ये दोनों पार्ट्स को रखेंगे एंड जिधर से हमारा सीधा रहेगा कपड़ा उधर की साइड से ये हमारा उल्टे कपड़े पर हम स्टिच कर लेंगे एंड सीधे कपड़े की साइड से हम इसको अंदर की साइड रहने देंगे और उल्टे कपड़े की साइड से स्टिच कर लेंगे शोल्डर। एंड यहाँ पर हम हमारे टक्स की मार्किंग कर देते हैं, ये हमारी टक्स की मार्किंग कर लेते हैं। सो ये हम थ्री एंड हाफ इंचेस पर पहले नीचे की साइड से, इसमें हम कोई बेल्ट नहीं लगा रहे हैं, बेल्ट इंक्लूड नहीं कर रहे, ये हम ब्लाउज़ बना रहे हैं। ये हम पहला नीचे की साइड से एक तो ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा एंड ऊपर का हम एक और अच्छा से यूज़ करेंगे। सो आपके पास जो भी अवेलेबल कुर्ती होती है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। सो नीचे की साइड से मैंने थ्री एंड हाफ इंचेस पर थ्री एंड हाफ इंचेस का टक्स लगाया है। यह हमारा एक इंचेस का टक्स है, मैंने एक इंचेस का टक्स लिया है। अब हम हमारी जिधर की फिटिंग साइड होती है वहाँ पर भी हम टक्स लगा लेंगे, वो थ्री एंड हाफ इंचेस पर ही लगा रहे हैं एंड थ्री एंड हाफ इंचेस का ही टक्स लगा रहे हैं। ये हमारा सिंपली टक्स वाला ब्लाउज़ है ना, इसमें बेल्ट इंक्लूड करेंगे। आप चाहे तो इसमें बेल्ट भी इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि हमने लेंथ बहुत ही अच्छी ली है। सो यहाँ पर हम आर्म होल की साइड फोर इंचेस का टक्स लगा रहे हैं और वो ढाई इंचेस पर लगा रहे हैं। सो ढाई इंचेस पर हम आर्म होल की साइड टक्स भी लगा देंगे, वो आधा इंचेस का। और अब हम हमारी हुक पट्टी रहती है, जो हुक पट्टी की साइड भी टक्स लगा लेते हैं। सो ये गले की साइड जो हमारी हुक पट्टी आई पट्टी रहती है उधर की साइड भी हम हमारा टक्स लगा रहे हैं फोर इंचेस पर और ढाई इंचेस का लगा रहे हैं, क्योंकि हम इसमें बेल्ट इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। सो ये इस टाइप से हम टक्स लगा लेंगे, आप देख सकते हैं। अब इसी को हम हमारे सेकेंड पार्ट पर भी रख कर प्रेस कर लेते हैं। दोनों साइड हम हमारे टक्स की मार्किंग कर लेते हैं, शोल्डर्स को स्टिच कर देते हैं। शोल्डर्स स्टिच करने के बाद ऑल ओवर हमारा ब्लाउज रेडी हो जाएगा। अभी हमारा जो ऊपर का पार्ट है इसका किस टाइप से यूज़ करेंगे वो मैं आपको शो अप करती हूँ। सो उसके पहले आ, हम इसकी लेंथ का मेजरमेंट कर लेते हैं कि एक्यूरेट इसकी लेंथ कितनी है। सो, हम लेंथ का मेज़रमेंट कर लेते हैं, हमें एक्यूरेट लेंथ कितनी चाहिए। सो शोल्डर, जहाँ हमारे शोल्डर का स्टिच है वहाँ से हम लेंथ का मेज़रमेंट कर लेते हैं। सो हमारी इसमें लेंथ पहले हम 15 लेंथ पर मार्क कर देते हैं। हमें ऊपर का reuse किस टाइप से करना है, 15 लेंथ एक्यूरेट हमें चाहिए होगी। और नीचे के कपड़े को हम पहले कट कर देते हैं। सो स्ट्रेटली 15 पर हम ड्रॉ कर देते हैं लाइन को। सो ये हमने 15 लेंथ ली है ऊपर की एंड नीचे की हमने जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये हम देख लेते हैं, हमें एक्स्ट्रा कपड़ा आ, कितना लगेगा। सो वो नीचे के कपड़े को हम कट कर लेते हैं। सो नीचे का कपड़ा हमारा, उससे हम हमारे ब्लाउज़ की स्लीव्स रेडी कर लेंगे। सो इसको हम कट कर लेंगे। देख सकते हैं आप, हमने ये जो हमारा एक्स्ट्रा का फैब्रिक था उसको हमने रिमूव कर दिया। अब इसकी लेंथ देख लेते हैं, इसकी लेंथ आ रही है फाइव इंचेस एंड चौड़ाई तो हमारी बहुत ही अच्छी है। एंड जो हमारा अंदर का फिटिंग का कपड़ा है उसको भी हम रिमूव कर लेते हैं इस टाइप से। ये इस टाइप से हम इसको रिमूव कर लिया है। जो हमारी फिटिंग थी सिलाई उसको भी हमने रिमूव कर लिया है। अब इसको जो हमारा डबल भाग का कपड़ा है इसको हम इस टाइप से एक और बार पलट देंगे। एक और बार पलटने के बाद हम इसमें स्लीव्स की जिस टाइप से हम गोलाई देते हैं स्लीव्स में मछली शेप की, वो हम गोलाई दे देंगे। सो फाइव इंचेस पे यहाँ आपने गोलाई दी है और नीचे से हमने साढ़े तीन इंचेस पर यहाँ पर हम मार्क कर देते एक छोटा सा एंड इसको इस टाइप से गोलाई दे देते हैं एंड इसको कट कर देते हैं। गोलाई देने के बाद हम इसको कट कर देंगे। सो ये हमने कट कर दिया है।
अब हम इसमें हमारा मछली शेप दे देते हैं। अगर आपको स्लीव्स की वीडियो देखना है कि स्लीव्स हम कटिंग किस टाइप से कर रही है, मैंने मार्क किस टाइप से लिया है, सो हमारी एक और वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं, आपको स्लीव्स कटिंग अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो ये इस टाइप से हम अब हमारा मार्क ऑल ओवर हो चुका है। सो ये अब हम हमारे स्लीव्स की भी मार्किंग हो गई है और स्लीव्स कटिंग हो गई है। सो ये हमारा ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा। कुर्ती में से ब्लाउज़ हम बना सकते हैं। वो आपके पास कोई भी वेस्टेज कुर्ती होती है जो फिटिंग हो जाती है तो नीचे का घेरा हमारा थोड़ा ज़्यादा होता है, सो उसमें से हम ब्लाउज़ रेडी कर सकते हैं। एंड ऊपर का reuse भी मैं आपको बताऊंगी, वो भी बहुत ही अच्छा रहता है, अच्छा reuse होता है कुर्ती का, हम किसी के साथ भी उसको पेयर कर सकते हैं। सो ये अगर आप बेल्ट लगाते हैं तो बेल्ट जो हमने टक्स तक की मार्किंग की है उसमें आप बेल्ट भी इंक्लूड कर सकते हैं। सो ये इस टाइप से हम यहाँ हमारा ये हमारा हो जाएगा फ्रंट पार्ट। एंड अब ये हमारा जो ऊपर का पार्ट है इसको हम किस टाइप से मेज़र करेंगे वो मैं आपको शो अप करती हूँ। तो चार इंचेस का हमारा ऊपर की साइड, तो हमारे ये इसमें बटन लगे हुए हैं, और सो इसको हम ओपन कर लेते हैं। एंड जो ये हमारा पार्ट है यहाँ से हम इसको इस टाइप से कट कर लेते हैं, जो हमारा स्ट्रेटली मार्क करके, आप मार्क करके भी कट कर सकते हैं। ये कैंची से इस टाइप से इसको आ, बिल्कुल बराबरी से स्ट्रेटली पहले ड्रॉ कर लीजिए ताकि आपका कट थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा ना हो। सो इस टाइप से स्ट्रेटली ड्रॉ करने के बाद हम कैंची की मदद से इस टाइप से इसको कट कर लेंगे। सो ये हमने कट कर लिया है। देन उसके बाद अब हम इसको नीचे की साइड से एक इंच की स्टिच कर देंगे, इसको एक बार पलट के उसके बाद ऊपर से एक और बार पलट देंगे। एंड उसके बाद जो हमारा आर्म होल की साइड से, गले की साइड से कपड़ा बचा हुआ है उसको इस टाइप से यूज़ करेंगे। सो एक साइड हम इसमें बटन पट्टी लगा लेंगे एंड एक साइड हम इसमें कांच पट्टी लगा लेंगे। सो यहाँ से पहले ही इसको थोड़ा सा रिमूव कर देंगे एंड उसके बाद इसमें हम यहाँ पर ये पट्टी थोड़ी सी और ऐड कर देंगे। एंड इधर की साइड भी हम ये जो हमारे आर्म होल की साइड से बचा हुआ कपड़ा है इसका ही reuse करेंगे एंड आर्म होल की साइड से बचे हुए कपड़े से यहाँ पर हम इसकी कांच पट्टी लगा देंगे एंड इसको अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे। एंड फिर इसके बाद हम नीचे की साइड इसको स्टिच करेंगे, जो नीचे हमारा कपड़ा है इसको उसके बाद पट्टी लगाने के बाद स्टिच करेंगे। एंड स्लीव्स की लेंथ तो इसमें फुल स्लीव्स की लेंथ है, सो ये आप देख सकते हैं इसकी लेंथ। सो इसकी लेंथ हम फुल मेजरमेंट कर लेते हैं कि एक्यूरेट हमारी स्लीव्स की लेंथ कितनी है। सो आपके अगर हाफ स्लीव्स होती है तो भी चलेगा वो, हम इसका जैकेट बना रहे हैं सो जैकेट हाफ स्लीव्स का भी अच्छा लगता है आ, और विदाउट स्लीव्स का भी अच्छा लगता है। एंड अगर हमारी स्लीव्स फाइव इंचेस तक की होती है तो वो भी अच्छा लगता है। इसमें हमारी फुल स्लीव्स है, सो ट्वेंटी थ्री इसकी लेंथ आ रही है फुल स्लीव्स की। सो, अब हम इसमें आ, क्या करना है, सो इसको पहले हम टर्न दे देते हैं हमारा बैक साइड से, इसको इस टाइप से टर्न कर देते हैं।
जैकेट को। सो ये बहुत ही आपके पास कोई भी अवेलेबल अगर कुर्ती होती है सो आप उसका reuse इस टाइप से कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा लुक देगा ये किसी कुर्ती के साथ या फिर टॉप के साथ या इसको किसी के साथ भी हम पेयर करेंगे तो बहुत ही प्यारा लुक देगा। एंड इसमें हम ये बटन रिमूव करके अदर कोई भी बटन लगा सकते हैं एंड बहुत ही प्यारा लुक देगा। डाइनिंग बटन आते हैं वो लगाएंगे तो बहुत ही प्यारा लुक आ जाएगा। सो इस टाइप से अब हम इसमें थोड़ा सा टक्स मार्किंग कर लेते हैं जिससे हमारा जैकेट का लुक और भी प्यारा आएगा। सो साढ़े तीन इंचेस पर दोनों साइड पे हम साढ़े तीन तीन इंचेस पर इस टाइप से मार्क कर लेते हैं। फोर इंचेस के इस टाइप से टक्स लगा रहे हैं जिससे हमारे जैकेट में बहुत ही प्यारा लुक आ जाएगा, उसमें हमारी गोलाई अच्छे से आ जाएगी। एंड नीचे की साइड अब हम हमारी ये इस टाइप से आधा इंच का टक्स लगाने, ध्यान रहे आधा से भी आधा इंच का टक्स लगाए। एंड नीचे की साइड से इसको इस टाइप से गोलाई देते हुए हल्की सी आधा इंच की गोलाई दे देंगे ताकि वो जैकेट का प्यारा लुक आएगा। एंड ये इस टाइप से हमारा ब्लाउज़ तो रेडी हो गया। हमने ब्लाउज़ में इस टाइप से हाँ, ये आप देख सकते हैं हमारा ब्लाउज़ ऑल ओवर रेडी कर लिया है। मैंने स्लीव्स भी ऐड कर लिए एंड टक्स की भी मार्किंग फुल कर ली है और इसमें फिटिंग दे दिया है। इसमें ओनली बटन पट्टी लगानी है और पाइपिंग लगानी है। सो ये पाइपिंग भी मैंने लगा ली है। पाइपिंग आप अदर कपड़े की लगाए ताकि उसका उठाव आ जाएगा। सो ये इस टाइप से पाइपिंग मैंने ब्लू कलर के कपड़े की लगाई है क्योंकि हमारा अंदर के साइड से ब्लू लुक है। सो इस टाइप से मैंने ब्लाउज़ रेडी कर लिया है, ऑल ओवर रेडी हो गया। अब इसमें ओनली हुक लगाने की ज़रूरत है, हुक एंड आई लगा लेंगे तो ब्लाउज़ का बहुत ही प्यारा लुक आ जाएगा। ये हमारा ब्लाउज़ रेडी हो गया है एंड ये हमारा डेनिम जैकेट रेडी हो जाएगा। ये हम जैकेट किसी के साथ भी पेयर करेंगे। ये मैंने हल्की सी आधा इंच की गोलाई दे दी है एंड इसमें अब हम बटन लगा देंगे किसी और कलर के या रेड कलर के या जिस कलर का है उसके अपोजिट कलर के बटन लगाएंगे तो बहुत ही प्यारा लुक आ जाएगा और इसको हम किसी के साथ भी पेयर करेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक लगेगा। अगर हम हाफ स्लीव्स की कुर्ती के साथ भी इसको वियर करेंगे तो बहुत ही प्यारा लुक आएगा। I hope so guys आपको वीडियो अच्छा लगा हो एंड ये आप चाहे तो इसे घर पर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही प्यारा लुक मिलेगा जैकेट और ब्लाउज़ का। ब्लाउज़ भी रेडी कर सकते हैं, ब्लाउज़ हम घर पे भी पेयर कर सकते हैं किसी साड़ी के साथ बहुत ही प्यारा लुक देगा। ये रेड कलर की साड़ी के साथ या किसी की साड़ी के साथ बहुत ही अच्छा लुक देगा। सो गाइस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू guys.